वेलकम तू फिल्मी टॉप टॉप्टॉप्स एक्टर जैकी शुरॉफ ने फिल्म इंडेस्ट्री में एक खास मुकाम हासिल किया है। जैकी का बच्पन काफी संगर्ष में बीदा। उन्होंने सफल एक्टर के तोर पर मुकाम हासिल करने के लिए काफी स्ट्रगल करना पड़ा। जैकी पोपुलर रियलिटी सोव सुपर डांसर चैप्टर थ्री में सामिल हुए। इस दोरान एक कंटेस्टेंट की कहानी और संगर्ष सुनकर वे केमोशनल हो गए। शो में एक्टर ने अपने जीवन की कठिनायों के बारे में बताया। जैकी ने बताया। मैंने अपने जीवन के 33 साल चोल में बिताई है। हम 30 लोग चोल में रहते थे। जिसमें केवल साथ घर थे। और उनके बीच 3 बातरूम। मेरी स्कूल की फिस बरने के लिए मां बरतन और साड़िया बेज़ती थी। हर इंसान के अंदर जादू होता है। और हर कोई वो सब हासिल कर सकता है। जिसकी वो चाहत रखता है। एक हीरो बनने के कई साल बाद भी मैं उस चोल में रहता था। मुझे उस जगह से काफी ज़्यादा लगाओ हो गया था। जैकी ने बताया। तब गम कम था जब कमरे कम थे। जैकी श्रोप बोलीवूड के उन चुनिंदा कलाकारों में से एक है जो आज भी जमीन से जुड़े हुए है। जैकी श्रोप अपनी चाहने वालों का खास खयाल रखते हैं। जैकी श्रोप को पसंद करने वाले आपको हर जगे आसानी से मिल जाएंगे। तो गाईज ये थी सुपर हिट हीरो जैकी श्रोप के संघर्स की कहानी। वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बताए। और चैनल को सब्सक्रेब बरना मत भूलना। तो मिलते हैं फिर किसी और वीडियो में ने वापको के साथ धन्यवाद।